श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज हम आप लोगों को सोमवार का एक ऐसा महा अचूक उपाय बताने वाले हैं, जिस उपाय का फल आप लोगों को बहुत ही जल्द मिल जाएगा। और अगर आप लोगों की ज़िंदगी में कोई समस्या है, कोई दुविधा है, या आप लोग चाह रहे हैं कि भाई ऐसा हमारा काम होना चाहिए और आप लोग सभी उपाय करके कोई भी अंतर आप लोगों को देखने नहीं मिल रहा है, तो एक बार सोमवार के दिन आप इस उपाय को करके देखिए, आपको निश्चित ही बहुत ही जल्द आपका यह फल देखने को मिलेगा। आपकी जो भी मनोकामना होगी, आप अगर उस मनोकामना के साथ में इस उपाय को करते हैं पूरी श्रद्धा और भाव से, तो निश्चित ही वह आपकी मनोकामना बहुत ही जल्द पूरी हो जाएगी। सोमवार का उपाय है तो शिव जी का बहुत ही प्रिय दिन होता है सोमवार, तो इसलिए आप लोग इस उपाय को अवश्य करिएगा। आपको करना क्या है, कोई भी आपकी मनोकामना हो, कोई भी दिक्कत हो, उस मनोकामना के साथ में आप इस उपाय को कीजिए। आपको करना क्या है, सोमवार के दिन, सोमवार के दिन आपको शिव जी का अभिषेक करने जाना है। शिव जी का अभिषेक कैसे होता है, पंचामृत बनाकर आप लोगों को ले जाना है। पंचामृत कहने का मतलब है कि अलग-अलग शक्कर, घी, जो भी जिससे भी जो है शिव जी की शिवलिंग का अभिषेक होता है, वो पूरी सामग्री आप लोग लेकर जाइए। बेलपत्र, फूल वगैरह सभी कुछ लेकर जाइए, ठीक है। और घी आपको अ, मतलब साथ में लेकर अवश्य जाना है। घी तो आपको ध्यान से लेकर जाना है क्योंकि यह पूरा उपाय घी पर ही आधारित है। तो दोस्तों अब आप लोगों को सोमवार के दिन प्रातःकाल सुबह सुबह जाना है शिव जी की शिवलिंग के सामने शिव मंदिर में पूरा अभिषेक करने के लिए, ठीक है। अपने घर से पूरी सामग्री लेकर जाइए और शिव जी की शिवलिंग का वहाँ पर अभिषेक कीजिए। जब आप लोग शिव जी की शिवलिंग का अभिषेक कर रहे हो तो उस बीच जब आप लोग शिव जी की शिवलिंग पर जो है घी समर्पित कर रहे हो, तो घी समर्पित करने के बाद आपको जो है शिव जी की शिवलिंग को पूरा घी से जो है मल देना है। घी से मलने के बाद अब आपको अपने सीधे हाथ की अनामिका उंगली को लेना है और शिव जी की शिवलिंग पर जो है हाथ मतलब अनामिका उंगली को रखना है और वहाँ से थोड़ा सा घी अपनी उंगली पर लगा लेना है, ठीक है। घी उंगली पर लगा लेने के बाद अब आपको शिवलिंग जिस चीज़ पर रखी हुई है, जो जो उसका कोना होता है, जलाधारी के ऊपर जो शिवलिंग रखी हुई है ना, जो शिवलिंग का गोलम गोल जो हिस्सा है, आपको उस पूरे गोलम गोल हिस्से पर क्या करना है, अपनी यह अनामिका उंगली फेर देना है पूरे गोलम गोल हिस्से पर अपनी मनोकामना को करते हुए, ठीक है। पहले आप लोग पूरी उंगली अपनी गोलम गोल फेर दीजिए, मतलब आसपास पूरे गोलम गोल जो है जिसके ऊपर शिवलिंग रखी है उसके ऊपर पूरा फेर दीजिए और उसके बाद अपनी मनोकामना को बोल दीजिए। फिर उसके बाद जो भी आप लोग अपना अभिषेक कर रहे हैं, जल समर्पित कर रहे हैं, वो आप बाद में कर सकते हैं, पर जिस समय आप लोग घी लगा रहे हो, मतलब घी समर्पित कर रहे हो, उस समय आपको अपनी अमा-, अनामिका उंगली से यह उपाय करना है अपनी मनोकामना के साथ में, अपनी वह मनोकामना जो आप लोग बहुत दिनों से चाह रहे हैं। आप जैसे ही अब दोस्तों इस जगह पर आप लोगों को घृत लगाने से, घी लगाने से क्या होगा कि जो आप लोग जलाधारी के ऊपर रखी हुई शिवलिंग के जो कटी भाग है उसके गोलम गोल जो है अपनी अनामिका उंगली से जो है घी लगा रहे हैं। अपनी अनामिका उंगली कौन सी होती है, जो आपकी पांच उंगलियां होती हैं, जिसमें सबसे आखिरी वाली जो छोटी उंगली होती है उससे साइड वाली जो उंगली होती है वो अनामिका उंगली होती है। जब आप उस उंगली से जो है, अ, शिवलिंग पर लगा हुआ घी को लेकर जो है उन्हीं की जो जलाधारी होती है, जलाधारी के ऊपर जो शिवलिंग रखा हुआ था उसी की कटी पर जो है पूरे गोलम गोल घी लगाते हैं और अपनी मनोकामना को बोलते हैं उस समय, तो वह आपकी मनोकामना बहुत जल्द पूरी होती है। वो इसलिए होती है क्योंकि आप लोग जो है शिव और पार्वती का मिलन करा रहे हैं। वो इसलिए होता है क्योंकि जो जलाधारी होती है वो पार्वती जी का स्वरूप होती है और जो शिवलिंग होती है वो शिव जी का स्वरूप होता है। और जब आप लोग इन दोनों ही मतलब शिवलिंग और जलाधारी को मिलाते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप शिव जी और पार्वती का मिलन करा रहे हैं। तो इससे भगवान शिव और पार्वती मैया बहुत ज़्यादा खुश होती हैं और आपकी मनोकामना को भी पूरी करती हैं। कोई भी समस्या है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।